Bismillahirrahmanirrahim. Welcome. Uh, this is video number 180. Uh, what is econometrics? And this is an introduction for the beginners. Uh, मेरे प्यारे दोस्तों uh, बहुत सारे फॉलोअर्स और दोस्तों की इसरार पे ये वीडियो मैं उर्दू ज़ुबान में कर रहा हूँ आपके लिए और ये ख़ुसूसन उन लोगों के लिए हैं जो Econometrics को शुरू से जानना चाहते हैं और सीखना चाहते हैं। तो आज का जो वीडियो है इसका टाइटल है What is Econometrics an introduction for the beginners. मैं शुरू करता हूँ Econometrics की डिफिनीशन से। वैसे तो Econometrics के लिए उर्दू में कोई लफ्ज़ नहीं है, लेकिन ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी के मुताबिक Econometrics के मानी हैं माशी शुमारियात। अगरचे ये मानी गलत हैं क्योंकि माशी शुमारियात को इकनॉमिक्स स्टेटिस्टिक्स कहा जाता है। Econometrics के का सादा तरीन तारीफ़ जो है वो है इकनॉमिक मेजरमेंट, माशी जांच या माशी नाप तोल। यहाँ पे आपकी खिदमत में मैं चंद तारीफ़ Econometrics की पेश करता हूँ जो कि इंग्लिश में है, इसको आप ख़ुद पढ़ सकते हैं। ये एक और डिफिनीशन है पॉल सैमुअल्सन एंड अदर्स। इसके बाद ये डिफिनीशन है गोल्डबर्ग गोल्डबर्गर की और आखिर में ये है ताइल की डिफिनीशन है the empirical determination of economic laws. कुछ और भी डिफिनीशंस हैं, एक ये है और आखिर में मैं ये कहूँगा कि Econometrics is is about how we can use theory and data from economics, business and social sciences along with tools from statistics uh, to answer how much type questions. इसको उर्दू में आसान अल्फाज में समझाने के लिए या इसकी तशरीह के लिए मैं एक और स्लाइड की मदद लूँगा और वो ये है कि ये जो Econometrics है ये मुख्तलिफ़ मज़ामीन या मुख्तलिफ़ डिसिप्लिन को कैसे यकजा करता है और उसके बाद फिर Econometrics बनता है। जैसा कि आप इस फिगर में देख रहे हैं, सबसे पहले हम स्टार्ट लेते हैं इकनॉमिक थ्योरी से और फिर हम जाते हैं मैथमेटिकल इकनॉमिक्स में और मैथमेटिकल इकनॉमिक्स इज़ नथिंग बल्कि ये इकनॉमिक थ्योरी जो कि स्टेटमेंट्स या बयानिए की शक्ल में होती है उसको रियाजियाती शक्ल में मतलब मसलन मैथमेटिकल फंक्शंस, मैथमेटिकल इक्वेशंस और मैथमेटिकल रिलेशंस की शक्ल में इसको एक्सप्रेस करती है थ्योरी को। इसके बाद हम इकनॉमिक स्टेटिस्टिक्स से मदद लेते हैं कि जिसका कंसर्न है economic data collection, data processing, data analysis and so on. और आखिर में फिर हम मैथमेटिकल इकोनॉमिक्स से कुछ टूल्स बारो करते हैं, मसलन रिग्रेशन एंड अदर टेक्निक्स, और इन सबको यकजा करके इनका संगम या इत्तिसाल जो है वो है Econometrics. इसका मतलब यह है कि economic theory, mathematical economics, economic statistics और मैथमेटिकल स्टेटिस्टिक्स का जो कम्बिनेशन है उससे Econometrics बनता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि हमें Econometrics को एज ए सेपरेट डिसिप्लिन पढ़ने की क्या ज़रूरत पड़ती है। तो उसका जवाब ये है कि आमतौर पे इकोनॉमिक थ्योरी जो होती है वो अल्फाज की शक्ल में बयानी होते हैं और वो क्वालिटेटिव होते हैं, लेकिन Econometrics जो है ना वो इकोनॉमिक थ्योरी को तजज़ियाती अमल से गुजारती है और ये तजज़ियाती अमल इकोनॉमिक थ्योरी में नहीं होता। इस वजह से हमें Econometrics की ज़रूरत पड़ती है। फिर सवाल ये पैदा होता है कि mathematical economics is already there, जो कि इकोनॉमिक थ्योरी को मैथमेटिकल फॉर्म की शक्ल में एक्सप्रेस करता है, लेकिन वहाँ पे एम्पिरिकल वेरिफिकेशन थ्योरी की नहीं होती, जबकि Econometrics में हम जो है ना एम्पिरिकल वेरिफिकेशन कर सकते हैं। तो लिहाजा सिर्फ इकोनॉमिक थ्योरी और सिर्फ मैथमेटिकल इकोनॉमिक्स काफ़ी नहीं है। इसके अलावा इकोनॉमिक स्टेटिस्टिक्स जो है ना उसका ताल्लुक डेटा कलेक्शन, डेटा प्रोसेसिंग और डेटा प्रेजेंटेशन से होता है, लेकिन इसमें भी एम्पिरिकल वेरिफिकेशन नहीं होता। तो लिहाजा इसमें फिर बाद में हम मैथमेटिकल स्टेटिस्टिक्स से कुछ टूल्स लेते हैं, उधार लेते हैं, वहाँ से बारो करते हैं और वो फिर Econometrics ये टूल्स जो है ना इनको अप्लाई करके क्वांटिटेटिव एनालिसिस इकोनॉमिक डेटा की करती है और इकोनॉमिक रिलेशनशिप की मेजरमेंट Econometrics में होती है। सो इसलिए हम economic theory, mathematical economics, economic statistics और मैथमेटिकल स्टेटिस्टिक्स को यकजा करके Econometrics में इकोनॉमिक रिलेशनशिप की मेजरमेंट करते हैं। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आप लोग इसको अब समझ सकते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि Econometrics का रोल क्या है। तो जैसे कि मैंने अर्ज़ किया कि ये हमें कुछ क्वांटिटेटिव एनालिसिस और मेजरमेंट एक्चुअल इकोनॉमिक फिनोमिना की प्रोवाइड करता है, या वो रिलेश इकोनॉमिक रिलेशनशिप हम एस्टिमेट कर सकते हैं जो कि बेस करते हैं इकोनॉमिक थ्योरी पे या कि जिसका इन्हिसार इकोनॉमिक डेटा पे होता है, और फिर हम इसमें कुछ जो है ना मॉडल कंस्ट्रक्ट करते हैं, उसके लिए हम मेथड्स फराहम करती है Econometrics.
आ, कुछ इकोनॉमिक डिसीजंस होते हैं। फॉर एग्जांपल अगर बीफ की प्राइस पर केजी एक डॉलर बढ़ जाए तो उसका क्वांटिटी डिमांडेड पे क्या असर होगा? तो हम स्टार्ट लेते हैं इकोनॉमिक थ्योरी से, क्योंकि ये जो लॉ ऑफ डिमांड है ये इकोनॉमिक थ्योरी से है। फिर इसके लिए हमें डेटा की ज़रूरत पड़ती है, इकोनॉमिक डेटा की, जो कि इकोनॉमिक स्टेटिस्टिक्स से हमें मिलता है। और इसके बाद हम फिर जो है ना Econometrics से हेल्प लेते हैं, जो कि कंबाइन करती है इकोनॉमिक थ्योरी को और इकोनॉमिक डेटा को, और फिर हम इस किस्म के क्वेश्चन का जवाब Econometrics में ढूंढते हैं और फिर हम डिसीजन लेते हैं। यहाँ पे मैं एक मिसाल दे रहा हूँ वेज फंक्शन की। Wage is a function of x plus epsilon, जहाँ एक्स जो है ना uh, ये ग्रुप ऑफ वेरिएबल है। फॉर एग्जांपल इसमें एजुकेशन, एक्सपीरियंस और ट्रेनिंग शामिल हैं। और इसको अगर हम फार्मली लिखना चाहें इस फंक्शन को, तो ये फंक्शन फिर बराबर होगी beta naught plus beta one education plus beta two experience plus beta three training. तो ये जो है ना ये उसका डिटर्मिनिस्टिक पार्ट है या सिस्टमेटिक पार्ट है। और अगर इसके साथ हम एरर टर्म को मिला लें तो फिर ये इकोनॉमिक जो मॉडल है ये फिर इकोनोमेट्रिक मॉडल बनता है। तो ये नीचे वाला फंक्शन जो है ये इकोनोमेट्रिक मॉडल है, जिसमें wage is equal to beta naught, beta naught एक कांस्टेंट है, बीटा वन एक पार्शियल रिग्रेशन कोएफिशिएंट है, एजुकेशन एक वेरिएबल है, फिर बीटा टू है एक पार्शियल रिग्रेशन कोएफिशिएंट है, एक्सपीरियंस एक और वेरिएबल है, और आखिर में बीटा थ्री एक पार्शियल रिग्रेशन कोएफिशिएंट है और ट्रेनिंग एक वेरिएबल है, और सबसे आखिर में जो एप्सिलॉन है ये रैंडम एरर है या स्टॉकिस्टिक स्टॉकिस्टिक डिस्टर्बेंस टर्म भी इसको कहा जाता है। ये फिर दिस, ये इस मॉडल को हम इस तरीके से लिखते हैं, ये सिंपल लीनियर रिग्रेशन मॉडल है। तो इसमें जो सोर्स ऑफ चेंज है वाई में वो एक्स की वजह से है, because x is independent variable, इसको आज़ाद मुतग़य्यिर कहा जाता है, और जो वाई है उसको डिपेंडेंट या मुनहसिर वेरिएबल या मुनहसिर मुतग़य्यिर कहा जाता है। ये जो बीटा नाट है इसको हम मुस्तकिल भी कह सकते हैं, ये कांस्टेंट है और इसका जमा मुस्तकिलात हैं। इसमें बीटा नाट और बीटा वन जो है ना ये पैरामीटर्स हैं, और बीटा नाट जो है ये कांस्टेंट है, इसको वर्टिकल इंटरसेप्ट भी कहा जाता है, और बीटा वन को हम स्लोप कोएफिशिएंट भी कहते हैं। तो ये एक इकोनोमेट्रिक मॉडल या रिग्रेशन मॉडल की मिसाल है। इकोनोमेट्रिक मॉडल जो है ना इसमें हम इकोनॉमिक मॉडल में इकोनॉमिक इकोनॉमिक वेरिएबल्स और पैरामीटर्स होते हैं, और फिर एक स्टेटिस्टिकल मॉडल होता है, इसमें sampling process with its parameter होता है, और आखिर में इसमें ऑब्जर्व डेटा होता है, उसमें हम डेटा यूज करते हैं, और डेटा जो है ना observed values of the variable का नाम है।
ये एक स्टॉकिस्टिक लीनियर मॉडल की मिसाल है जहाँ पे वीकली फूड एक्सपेंडिचर और वीकली इनकम को ग्राफ किया गया है। ये उसका स्कैटर डायग्राम है। आ, ये इसमें जो वीकली फूड एक्सपेंडिचर है ये डिपेंडेंट वेरिएबल है और इसका दारोमदार इंडिपेंडेंट वेरिएबल के ऊपर है जो कि वीकली इनकम है। अगर इस डेटा को हम स्कैटर कर दें तो ये जो है ना इसका स्कैटर है और ये शो करता है एक पॉजिटिव ट्रेंड। ये उसका ग्राफ है। आ, वो जो स्कैटर था, ये जो डॉट आपको नज़र आ रहे हैं, आ, ये ऑब्जर्व पॉइंट्स हैं और ये जो इनके दरमियान में से जो एक लीनियर रिग्रेशन लाइन गुजरता है ये थ्योरेटिकल रिलेशनशिप है और ये रिग्रेशन से आता है। आ, ये वर्टिकल एक्सिस के साथ साथ हम जो है ना वाई वेरिएबल को मेजर करते हैं और जो हॉरिजॉन्टल एक्सिस है इसके साथ साथ हम एक्स वेरिएबल को हम मेजर करते हैं। तो इसमें दो किस्म के रिलेशंस हैं, कुछ ऑब्जर्व पॉइंट्स हैं और कुछ इसका थ्योरेटिकल रिलेशनशिप जो है ना ज़ाहिर करता है इस ये जो स्ट्रेट लाइन है, इसको रिग्रेशन लाइन भी कहा जाता है। ये स्टॉकिस्टिक टर्म है जो एप्सिलॉन है, इसको डिस्टर्बेंस टर्म भी कहा जाता है, रैंडम एरर टर्म भी कहा जाता है और इसमें एक डिटर्मिनिस्टिक कंपोनेंट है जो कि इक्वल है expected value of y given x and that is equal to beta naught plus beta one x. और इसका जो आखिरी वाला जो रेड एप्सिलॉन है ये stochastic stochastic component of y है। इस स्लाइड में मैं आपको एक नई चीज़ बताऊंगा कि Econometrics की प्रैक्टिस क्या होती है। सबसे पहले इसकी शुरुआत स्टेटमेंट ऑफ थ्योरी से होती है या हाइपोथेसिस से, जैसे कि लॉ ऑफ डिमांड है, लॉ ऑफ सप्लाई है, कंजम्पशन फंक्शन है, वेज फंक्शन है, अर्निंग फंक्शन है एंड सो ऑन। उसके पास उसके बाद फिर हम जो है ना एक मैथमेटिकल मॉडल को हम स्पेसिफाई कर लेते हैं कि जिसमें एरर टर्म नहीं होता है, और अगर उसमें हम एरर टर्म शामिल कर ले तो हम फिर इकोनोमेट्रिक मॉडल स्पेसिफाई करते हैं। फिर हमें डेटा की ज़रूरत पड़ती है तो हम डेटा ऑब्टेन करते हैं एनालिसिस के लिए। आखिर में इसको हम रिग्रेशन या किसी और स्टेटिस्टिकल टूल की मदद से इसकी एस्टिमेशन करते हैं आ, कुछ स्टेटिस्टिकल खसूसियात के साथ, प्रॉपर्टीज़ के साथ। फिर हम हाइपोथेसिस टेस्टिंग करते हैं और उसके बाद हम एनालिसिस करते हैं और हमारे जो रिजल्ट्स होते हैं उसकी हम इवैल्यूएशन करते हैं, उसके इम्प्लीकेशंस जानना चाहते हैं और फिर हम उसकी बेस पे फोरकास्टिंग या प्रिडिक्शन भी कर सकते हैं और उस इकोनोमेट्रिक मॉडल को कंट्रोल या पॉलिसी पर्पस के लिए भी इस्तेमाल किया जा सकता है।
ये एक इकोनॉमिक एम्पिरिकल स्टडी की मिसाल है। जो इकोनॉमिक थ्योरी है या ये पास्ट एक्सपीरियंस पे बेस करता है या एम्पिरिकल स्टडी से आता है। इसमें हम पहले जो है ना एक मॉडल फार्मूलेट करते हैं कि जिसमें काज एंड इफेक्ट रिलेशन होता है। फॉर एग्जांपल ये consumption is a function of income, ये जनरल फंक्शन है। और अगर इसको हम स्पेसिफिकली लिख लें तो C T is equal to beta naught plus beta one Y T plus A T, ये लीनियर फंक्शन है। फिर इसके बाद हम डेटा इकट्ठा करते हैं, डेटा कलेक्ट करते हैं और ये डेटा अगर टाइम सीरीज है तो ये मंथली भी हो सकता है, डेली भी हो सकता है और ये डेटा क्वार्टरली या ईयरली भी हो सकता है, एनुअली भी हो सकता है। उसके बाद फिर हम मॉडल को एस्टिमेट करते हैं या सिंपल OLS मेथड के ज़रिए या फिर और एडवांस स्टेटिस्टिकल टेक्निक्स हम यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद फिर हम टेस्ट ऑफ हाइपोथेसिस कर सकते हैं। मसलन यहाँ पे जो बीटा वन है ये मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू कंज्यूम है और Keynes according to Keynes law of psychological consumption ये बीटा वन जो है ये जीरो से ग्रेटर होता है लेकिन वन से कम होता है। तो इसकी हम यहाँ पे आ, मतलब है कि टेस्टिंग भी कर सकते हैं कि क्या ये जीरो से ज़्यादा है या नहीं है, पॉजिटिव रिलेशनशिप है या नहीं है। और उसके बाद फिर हम अपने रिजल्ट्स को इंटरप्रेट करते हैं और आखिर में हम फोरकास्टिंग भी करते हैं और पॉलिसी इम्प्लीकेशन और डिसीजन बेस करते हैं हमारी फोरकास्टिंग के ऊपर। My dear followers and students, मुझे उम्मीद है कि इस छोटी सी वीडियो में आपने introduction to econometrics for beginners easily समझ चुके होंगे। आप इसको आप इजीली लर्न कर सकते हैं। प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करना न भूलिए ताकि आपको बर वक्त नए वीडियोस के बारे में मालूमात हासिल हो सकें। मैं आपका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने इस वीडियो को देख लिया। आप इस वीडियो को शुरू से आखिर तक देखें ताकि आपको पूरी तरह समझ आ जाए। आ, मेरे यूट्यूब का नाम है research made easy with HIMMY KHAN। देखना न भूलिए, अपने दोस्तों के साथ, अपने प्यारों के साथ, अपने फेलो तलबा के साथ और कलीग्स के साथ शेयर करें। थैंक यू एंड हम एक नई वीडियो के साथ फिर आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। Thank you.